दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं Pyaaz ki kachori. उसके लिए यहाँ मैंने दो कप जितना मैदा ले लिया है। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जितना नमक और थोड़ा सा तेल। दोस्तों, अब हम इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक ये कुछ इस तरह से बाइंड नहीं हो जाता। ये देखिए, इस तरह से आपको बॉल बना के देखना है। दोस्तों, अगर ये बाइंड नहीं हो रहा है इस तरह से, आप इसमें थोड़ा सा तेल डाल दीजिए। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। आप बीच बीच में पानी मिलाते रहिएगा तब तक इसका अच्छे से सॉफ्ट डो नहीं बन जाता। यहाँ डो लगभग बन चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा तेल लगा के इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। दोस्तों, जो आपका ये डो है ये रोटी के आटे से थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए। हम इसे आधे घंटे के लिए रखेंगे रेस्ट करने के लिए। दोस्तों, अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। दोस्तों, अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जितना दरदरा पिसा हुआ खड़ा धनिया। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच सौंफ। इसे भी हमने दरदरा पीस लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच गार्लिक का पेस्ट, आधा चम्मच जिंजर का पेस्ट, एक कटी हुई हरी मिर्च। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज। हमने इस प्याज को मिक्सर में दरदरा पीस लिया है।
अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जितना जीरा पाउडर। दोस्तों, अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच बेसन। इसे अच्छे से मिला लेंगे। Pyaaz ki kachori का मसाला यहाँ बन चुका है। अब हम इसकी कचौरियाँ बनाएंगे। यहाँ पे हमारा आटा जो हमने रखा था रेस्ट करने के लिए आधे घंटे के लिए, ये भी अच्छे से रेस्ट हो चुका है। आप इसे एक और बार मसल लीजिए और इसके दो हिस्से कर लीजिए कुछ इस तरह से, और आप इसे कुछ इस तरह से स्ट्रेच कर लीजिए और इसके छोटे छोटे पेड़े बना लीजिए कुछ इस तरह से। अब हमें इन पेड़ों को लेके कुछ इस तरह से इसका शेप बनाना है, कटोरी समान। इसमें हम थोड़ा सा आटा और लगा लेंगे, बीच में लगाना है हमें इस आटे को, ताकि जो हमारा मसाला है वो नीचे से निकल ना जाए। अब हम इसमें मसाला डाल देंगे। और इसे कुछ इस तरह से बंद कर देंगे। कुछ इस तरह से आपको इसका बॉल बनाना है।
और ऊपर से थोड़ा सा बचा हुआ जो आटा रहेगा उसे निकाल देना है, कुछ इस तरह से। कुछ इसी तरह से हम बाकी पेड़ों में भी मसाला भर देंगे। अब हमने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है, इसमें हमने तेल पहले से ही गर्म करके रखा हुआ था। दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, जब आप इसमें kachori डालें तो आपका जो तेल हो वो पहले से ही गर्म किया हुआ हो। अगर आप ठंडे तेल में डालेंगे तो आपकी kachori नहीं बन पाएगी। और आपको कुछ इस तरह से इसे प्रेस करके आपकी कचौड़ियाँ तलना है। दोस्तों हमने यहाँ पे तेल को मीडियम गर्म किया है, आप इसे एकदम भी ज़्यादा गर्म मत कीजिए। अगर ज़्यादा गर्म हो जाए तो आप फ्लेम को कम कर दीजिए। उसके बाद आप इसमें kachori डाल दीजिए। दोस्तों यहाँ पे kachori तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.